अक्षय तिथि का बहुत बड़ा महत्व माना जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि इस तिथि में जो भी पुण्य किया जाता है वह पुण्य कभी समाप्त नहीं होता।
आज मैं आपको अक्षय तिथि के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूं कि अक्षय तिथि का महत्व इतना बड़ा क्यों होता है। बैसाख मास की शुक्ल पक्ष की पड़ने वाली अक्षय तीज को आपको क्या-क्या करना चाहिए, पुराणों में इस तिथि के विषय में जो जो दान पुण्य लिखा है वह सब कुछ बताऊंगा और आपको इस दिन विशेष क्या करना चाहिए तो आपको सारी जानकारी दूंगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी।
ब्रह्म पुराण में लिखा है कि अक्षय तृतीया में जो सत्कर्म किया जाता है वह सत्कर्म अक्षय बन जाता है, अर्थात वह किया गया पुण्य कभी भी खत्म नहीं होता। इस दिन तो भक्ति भाव से किसी तीर्थ में जाकर स्नान दान करना चाहिए। अगर किसी तीर्थ में आप नहीं जा सकते हैं तो अपने घर पर ही पुण्य कर्म को करना चाहिए। अपनी श्रद्धा अनुसार जप, हवन, पितृतर्पण, दान आदि करना चाहिए। इस दिन अपने आराध्य देवों की पूजा करनी चाहिए। ऐसे करने से मनुष्य को अक्षय पुण्य फल प्राप्त होता है और वह इस संसार से मुक्त हो जाता है। अक्षय तृतीया के दिन गंगा जी में स्नान करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है तथा संपूर्ण देवताओं से वंदित होकर भगवान विष्णु के लोक में जाता है। इस दिन भक्ति भाव से भगवान विष्णु का पूजन करना चाहिए। इसीलिए आप इस दिन या तो किसी तीर्थ पर जाकर पुण्य अर्जित करें, अगर किसी तीर्थ पर जाना संभव न हो सके तो आप किसी मंदिर आदि में जाकर अपनी श्रद्धा अनुसार कुछ न कुछ दान आदि अवश्य दें तथा अपने घर पर या किसी मंदिर आदि में स्वयं या किसी ब्राह्मण के द्वारा भगवान की पूजा अर्चना अवश्य करें। ऐसे करने से आपको पुण्य फल की प्राप्ति होती है।
पुराणों में ऐसा लिखा गया है कि मनुष्य को भक्ति भाव से अक्षय तृतीया के दिन गंगा स्नान करना, जौ से हवन करना, जौ का ही दान करना, स्वयं जौ को पकाकर खाना, ऐसा करने से संपूर्ण पापों का नाश हो जाता है। जो मनुष्य भगवान विष्णु का पूजन इस दिन करता है, भगवान कृष्ण को चंदन लगाकर सजा धजाकर भक्ति भाव से पूजन करता है, वह मनुष्य अंत में बैकुंठ जाता है।